नमस्कार दोस्तों, मैं colonel Ajay, CEO Ajay astro money Guru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। दोस्तों, आज के एपिसोड में हम चर्चा करने वाले हैं कृषि जिन्सों के अंदर जीरे, धनिया और कपास खली के अंदर क्या संभावना बनेगी, share bazaar के अंदर क्या हलचल रह सकती है और नॉन एग्रो कमोडिटीज़ के अंदर क्या संभावनाएं बनेगी। दोस्तों, सबसे पहले राशियों के आधार पर आपका नफ़ा नुकसान। भारतीय ज्योतिष में चार बारह राशियों को चार तत्वों में डिवाइड किया गया है, अग्नि, पृथ्वी, वायु और जल। अग्नि तत्व की तीन राशियां एक, पाँच, नौ, मेष, सिंह और धनु राशि। आज आपके लिए दिन अच्छा रह सकता है, लाभ कमा सकते हैं। दो से तीन बजे के बीच में रखिए अतिरिक्त सावधानी, अन्यथा आया हुआ मुनाफा हाथ से निकल सकता है। दो, छः, दस यह है पृथ्वी तत्व की राशियां। वृषभ, कन्या और मकर राशि मत मिश्रित रुख की तरफ इशारा कर रहा है। तीन से चार बजे के बीच टाइम बिल्कुल मुफीद नहीं है, सावधानी रखनी चाहिए। तीन, सात, ग्यारह यानी वायु तत्व की राशियां मिथुन, तुला और कुंभ राशि दिन संभवतः मुफीद नहीं है, परेशानियां बढ़ सकती हैं। ग्यारह से बारह बजे के बीच में रखिए अतिरिक्त सावधानी। जल तत्व की तीन राशियां चार, आठ और बारह यानी कर्क, वृश्चिक और मीन राशि मिश्रित रुख की तरफ इशारा है। बारह से एक बजे के बीच में रखिए अतिरिक्त सावधानी। दोस्तों याद रखिएगा, share bazaar हो या फिर कमोडिटी बाजार, इंडस्ट्री हो या फिर उद्योग धंधे या फिर दुकान, आपने देखा होगा एक ही प्रकार की अनेक दुकानें, एक ही वस्तुओं का व्यापार करने वाले अनेक व्यापारी, लेकिन उनकी आर्थिक स्थिति एक जैसी नहीं रहती है। एक ही जगह पर बैठे हैं, एक ही mandi में बैठे हैं, लेकिन अलग-अलग आर्थिक स्थिति, अलग-अलग मुनाफा। ऐसा क्यों? जब सामान एक है, जगह एक है, फिर फ़र्क क्यों? यह है तत्वों का कमाल। अग्नि तत्व की राशियों को यदि जल तत्व के से संबंधित काम कराए जाएं तो कितनी भी मेहनत कर लीजिए कुछ नहीं होगा। आपने अक्सर सुना होगा कि पढ़ता तो बच्चा बहुत है लेकिन होता कुछ नहीं, क्योंकि आपने उससे संबंधित पढ़ाई करवाई ही नहीं है। बच्चे की के जन्म कुंडली के अंदर, व्यापारी की जन्म कुंडली के अंदर व्या, व्यापार का योग है। आप उसको पढ़ाई करा रहे हो इंजीनियरिंग की, उसको पढ़ाई करा रहे हो मेडिकल की, उसको डॉक्टर बनाना चाह रहे हो, इंजीनियर बनाना चाह रहे हो, लेकिन उसकी किस्मत तो कह रही है कि वो आकाश छू सकता है, बुलंदियाँ छू सकता है, एक बहुत बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट बनकर। उसी प्रकार यदि किसी की व्यक्ति की कुंडली में ग्रह इशारा कर रहे हैं उसको एक महान इंजीनियर बनने की, आप उसको ज़बरदस्ती दुकान पे बैठा रहे हो, फैक्ट्री में बैठा रहे हो, तो निश्चित रूप का से उसका वो मिसमैच है, बेमेल है। अग्नि को पानी से मिलाओगे तो पानी भी परेशान और अग्नि भी परेशान। तो दोस्तों, भारतीय ऋषियों ने इस पे बहुत अनुसंधान और शोध किया है।
और वही नतीजा है कि हम आप तक अपनी बात पहुंचाते हैं जो कि अक्षरशः सत्य साबित होती है। तो दोस्तों, ये था राशियों के आधार पर आपका नफ़ा नुकसान। अब एग्रो कमोडिटीज़ के अंदर क्या संभावनाएं बनती हैं? आज जीरे के अंदर तेज़ी की संभावनाएं नज़र आ रही हैं। गौरतलब है कि हम लगातार आपको अपने पिछले कई एपिसोड से जीरे यानी मसाले के अंदर बात कर रहे हैं। गौरतलब है कि मसाले के अंदर तीन महत्वपूर्ण मसाला जीरा, धनिया और हल्दी, ये तीनों के ही कैरी फॉरवर्ड स्टॉक्स बहुत कम हैं। 2022 के अंदर संभवतः मसालों की दुनिया के अंदर एक बड़ी तेज़ी बन सकती है और विशेषकर धनिए के अंदर तो पिछले तीन महीने में ही 40 प्रतिशत से अधिक की तेज़ी दर्ज हो गई है। दो महीने पहले, ढाई महीने पहले धनिया सात हज़ार से नीचे अड़सठ सौ, पैंसठ सौ के हिसाब से बिक रहा था, कोई लेने को तैयार नहीं था। हमने आपको तब भी कहा था कि धनिया में शांति रखिए, धैर्य रखिए, अच्छा मुनाफा देगा। आज दस हज़ार से ऊपर बिक रहा है, ग्यारह हज़ार की तरफ अग्रसर हो रहा है। चालीस प्रतिशत की बड़ी तेज़ी किसी भी कमोडिटीज़ में बहुत आसान नहीं है लगभग दो महीने से। यही हाल जीरे में है। जीरे के अंदर भी हमने आपको तेज़ी की बात कही थी, अक्षत सत्य साबित हो रही है। जीरा और धनिया अच्छी तेज़ी दिखा सकता है, लाल मिर्च भी अच्छी तेज़ी दिखा सकती है, तो मसालों के अंदर तेज़ी की संभावना बनती है। अब नॉन एग्रो कमोडिटीज़ के साथ साथ share bazaar में क्या संभावना है? दोस्तों, share bazaar के अंदर निफ्टी और बैंक निफ्टी में अभी भी गिरावट का दौर चल सकता है। याद कीजिए, हमने सबसे पहले आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी में गिरावट की बात कही थी, यही कहा था कि इसके अंदर गिरावट आ रही है। विदेशी निवेशक लगातार माल बिकवाली कर रहे हैं, घरेलू संस्थागत निवेशक इतनी मात्रा में खरीद नहीं कर पा रहे हैं। अब बजट का समय है, बजट का काउंटडाउन शुरू हो चुका है। बजट से रिलेटेड स्टॉक्स के ऊपर निवेशक ध्यान रखना चाहिए। लेकिन कुछ ऐसे स्टॉक्स होते हैं जो हर गिरावट के अंदर निवेश के लिए योग्य होते हैं, उसमें सबसे प्रमुख है रिलायंस। रिलायंस जैसा स्टॉक जो आपको हर गिरावट के अंदर निवेश की दृष्टि से अच्छा नज़र आ रहा है, यहाँ पे नज़र रखिए। ज़ोमैटो के स्टॉक के ऊपर भी हम बात करते हैं। जब ज़ोमैटो का आईपीओ आया था उस वक्त भी हमने आपको कहा था कि पाँच साल से लगातार बड़ी नुकसान झेलने वाली कंपनी के अंदर ये इन स्टॉक, इन लेबल्स के ऊपर ये आईपीओ जस्टिफाइड नहीं है। देखो और इंतज़ार करो कि रणनीति अपनानी चाहिए ज़ोमैटो के अंदर, और ज़ोमैटो को आप रुकिए, नीचे के स्तर पर आपको मिलेगा। आज भी 16 प्रतिशत की बड़ी गिरावट दर्ज कर रहा है ज़ोमैटो। तो दोस्तों याद रखिए, फंडामेंटल और एस्ट्रोटेक्निकल का संयुक्त प्रयास आपको अद्भुत रिजल्ट देने में सक्षम है। याद कीजिए, साउथ वेस्ट मानसून और जनवरी के महीने के अंदर तेज बरसात और ठंड की अग्रिम भविष्यवाणी भी हमारी सत्य साबित होती देखी जा रही है। इसका असर कृषि उपज, दाल हैं, मसाले हैं, इनके ऊपर सर्वाधिक पर देखा जा रहा है। तो दोस्तों आप हमारे चैनल को देखते रहिए, यदि पसंद आए तो सब्सक्राइब अवश्य कीजिए।
तीसरी सेगमेंट होता है हमारा commodity watch. Commodity watch watch के अंदर gold के अंदर आज तेज़ी की संभावनाएं बन सकती हैं। अठारह सौ चौंतीस पैंतीस के के आसपास का जो स्टॉक gold है ये अच्छी तेज़ी दिखा सकता है और ये अठारह सौ बयालीस तक के स्तर देखने जा देखे जाने संभव हैं। अठारह सौ अट्ठाईस रुपये पे अठारह सौ अट्ठाईस डॉलर पर इसका स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। दोस्तों, share bazaar हो या फिर कमोडिटी बाज़ार या फिर एग्रो कमोडिटीज़, ज़बरदस्त विश्लेषण प्राप्त कर सकते हैं एस्ट्रो टेक्निकल के जरिए। आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। All the very best, good luck, happy trading.